नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. राजधानी patna में दो दिवसीय इन्वेस्टर्स समिति की गठन बैठक हुई और इस बैठक में कई ऐसे प्रस्ताव को मंजूरी भी मिली। लेकिन वहीं तो दूसरी तरफ इन्वेस्टर्स इस बात को लेकर काफी ज्यादा डर रहे हैं कि अगर वो Bihar में अपने पैसे को लगाते हैं, अगर Bihar में वो निवेश करते हैं तो उन्हें मुनाफा होगा या फिर Bihar में जंगल राज देखने को मिलेगा। दरअसल Bihar में लगातार आपराधिक घटनाएं बढ़ रही हैं और इन आपराधिक घटनाएं को देखते हुए एक तरफ अब विपक्ष लगातार सरकार पर निशाने साधती है, सरकार से ये बातें कहती है इस तरीके से Bihar में अपराधियों का मनोबल बढ़ेगा, कानून व्यवस्था सही नहीं रहेगी तो बाहर के जो इन्वेस्टर्स हैं वो Bihar में इन्वेस्ट कैसे करेंगे। अब इसको ही लेकर Bihar में इन्वेस्टर्स चक्रव्यूह में फंसते हुए नजर आ रहे हैं। उद्यमी के लिए आकर्षण का केंद्र प्राचीन काल से ही रहा है। ये आकर्षण आज भी बरकरार है। इसका अंदाज इस बात से लगाया जाता है कि दो दिनों के लिए Bihar इन्वेस्ट खाद्य प्रसंस्करण के क्षेत्र में लगभग दस हजार करोड़ के प्रस्ताव आए तो निर्माण के क्षेत्र में करीब पंद्रह हजार पाँच सौ सत्तर करोड़ के प्रस्ताव आए। पर यह न तो कोई पहला इन्वेस्टमेंट मीट है और न ही यह पहला मौका है जब करोड़ों करोड़ों रुपए के प्रस्ताव आए हैं। पर इस बार Bihar का दुर्भाग्य है कि प्रस्ताव तो आए पर निवेशक उस अनुपात में नहीं आए। इस बार इन्वेस्टर मीट में निवेशक भी आए और अपना प्रस्ताव भी रखा। आइए जानते हैं कि अब तक इस क्षेत्र में कितने निवेशक अभी तक आए हैं। Bihar एक कृषि प्रधान राज्य है। यहाँ विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न तरह की फसलें मसलन फल, सब्जी, अनाज, मखाना आदि को लेकर प्रोसेसिंग यूनिट की बात राज्य के कृषि रोड मैप में भी होता रहा है। विशेषकर लीची, आम, अमरूद, केला, मखाना, आलू, टमाटर के उत्पादन मुख्य फोकस पर रहे हैं। इस कार्य के लिए कई औद्योगिक कंपनियों ने Bihar में प्रोसेसिंग यूनिट बनाने की कोशिश भी की है, लेकिन अधिकांश बीच में ही पलायन कर रहे हैं। इस बार भी खाद्य प्रसंस्करण के क्षेत्र में पंद्रह कंपनियों ने अपना इंटरेस्ट जाहिर किया है और लगभग दस हजार तीन सौ चार करोड़ के निवेश की इच्छा भी प्रकट की है। इसके अलावा गोदरेज, अनमोल फ्रूट्स ने भी खाद्य प्रसंस्करण उद्योगों के लिए अपनी इच्छा प्रकट की है। बांग्लादेश की कंपनी प्राइड फूड ने भी उद्योग लाने की इच्छा व्यक्त की है। Bihar में पशुधन को ध्यान में रखकर चर्म उद्योग की भी बड़ी संभावनाएं हमेशा से रही है। वस्त्र उद्योग को लेकर भागलपुरी सिल्क जगजाहिर है। इसके अलावा हैंडलूम और खादी के वस्त्र को लेकर Bihar में कई यूनिट बहुत छोटे पैमाने पर कार्य भी कर रही है। एक कुटीर उद्योग का संसार Bihar में भी बसा है। यहाँ का क्लाइमेट वस्त्र उद्योग के लिए माकूल भी है। यही वजह है कि Bihar के इन्वेस्टर्स मीट में पहले दिन 44 प्रस्ताव वस्त्र और चमड़ा और खाद्य प्रसंस्करण के आए हैं। सावी लेदर इंडस्ट्री में मधुबनी के वस्त्र और चमड़ा उद्योग में 17 सितंबर 2024 से शुरू करने की घोषणा भी कर डाली है। हाई स्पिरिट कमर्शियल वेंचर्स के चंपारण में बैग उद्योग शुरू करने की घोषणा की है। इटली की एक कंपनी ने मुजफ्फरपुर और पश्चिमी चंपारण में वस्त्र को चमड़ा उद्योग बिठाने की घोषणा की है। Bihar में उद्योग अनुपात फल फूल नहीं रहा है, इसके पीछे कोई एक कारण नहीं है। नेता की गुंडागर्दी, रंगदारी, रोड टैक्स वसूली, रोजगार में बाधा डला डालना, इंफ्रास्ट्रक्चर में कमी, परिवहन की बदतर व्यवस्था भी बड़ा कारण बताया जा रहा है। एक तरफ राज्यसभा सांसद और Bihar के पूर्व डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी कहते हैं कि Bihar में जब तक लालू और तेजस्वी सत्ता के केंद्र में रहेंगे तब तक उनके डराने वाले पंद्रह साल को याद करके कोई भी बड़ा निवेशक Bihar नहीं आएगा। एक तरफ जहां दो दिनों का ये इन्वेस्टमेंट मीटिंग रखा गया, जहां पर इन्वेस्ट करने के लिए बाहर से निवेशक आए, तो वहीं दूसरी तरफ निवेशकों के आने के बाद Bihar की राजनीति भी शुरू हो गई। एक तरफ जहां BJP का कहना है कि निवेशक इस बात से डर रहे हैं कि Bihar में पंद्रह साल पहले जो जंगल राज नजर आता था वो जंगल राज फिर से Bihar में नजर आएगा, क्योंकि Bihar में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बेटे tejashwi yadav की सत्ता है और कहीं ना कहीं इस बात को लेकर वो मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर भी निशाना साधते हुए नजर आए। आने वाले दिनों में देखना होगा कि Bihar में निवेशक जो हैं वो कितना निवेश करते हैं, लेकिन अब फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।